इस टोपिक से आंटल को रिलेट कर सकते हो, मिलेट्स कंटेस्ट क्या है, क्यों हम ये आंटल डिसक्स कर रही है, देखो UN के दुवारा 2023 को ना International Year of Millets क्रूप में डेल क्या गया है, और ये UN ने किया इंडिया के कहने पर, तो देखो कोशन ये उठता है, अगर आप राइस और वीट से कंटेस्ट करो ना, तो मिलेट्स में आपको ज्यादा मिलेंगे, ज्यादा आपको विकमिन्स मिलेंगे, और वीट और राइस को कंजून करने से काफी तरह के शान हयादा है, उनों को अपना इंडविं पर बंगिराने लगी थी, तो वो गलती से अपनी ही ब्तालियन पर तो यह और इसको बोड़ी से आप देखें वीट और राइस कंजूम करने से गेश्ट्रों इंटेश्टिनल डिवर हो सकते हैं लेकिन मिलेट दूसी तरफ काफी ज्यादा एड्वांटी यह से वेट से कंपेर करोगे तो आरन जिंक और प्रोटीन यह उतना ही मिलेगा बाजरा वो फुल-फुल मैसूस करती है, यह जल्दी ने लगती सिंपलबासा में, और अनिको ट्रेकेट डिसोडर से आप बच जाते हो, जो सुगर लेवल है वो जल्दी से नहीं बढ़ता, यह फाइदा होता है, फाइदा देखो, और भी ज्यादा है, अलग लग लग देमेंशन में कम समय लगता है, मतलब मिलेट को उगाने से लेके फसल की कटाई तक, साइकल बहुत चोटा होता है, अलमुष्ट से लेके 80 दिनों के वीच में, लेकिन देखो, वीट और राइस को आप उगाते होना, आपको ज्यादा समय लगता है, तो मिलेट को आप उगाओगे, हर बनेगी, मतलब आटे को जो गुंदा हुआ आटा होता है, उसे संभालना रिलेटिवली डिफिकल्ट है, और आटे की रोटी है, वो तो बिल्कुल फुली फुली बनती है, जल्दी बन जाती है, तो इस वजए से लोग ज़्यादा आटे की रोटी पसंद करते है, लेकिन उ हेक्टेर इल्ड जो है न, मिलेट की बहुत होती है, जैसे देखो ये खेत है, इस खेत में आप उगाओगे, राइस वीट आपको ज्यादा उगेगा, इसकी पैदाबार होगी, और मिलेट की पैदाबार रिलेटिवली कम होगी, तो इस वजजे से किसान ना, मिलेट को ज्य क्लियर कर दिया, तो इसका एक बहुत बढ़िया सोलिशन है, क्या सोलिशन है, अभी देखो, पीडियस में आपको बता है, वीट राइस डिलीवर किया जाता है, अभी तो एक जनवरी से वो फ्री भी हो गया है, आपने न्यूस बड़ी होगी होगा है, तो सर्कार एक चीज ज्यादा होती है, मिलेट में तो बच्चों में रइडन हमगर जैसी जो चीज़े हैं वो दूर कि जा सकती है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में एक तरफ हमारा स्थान होगा, और दूसरी तरफ क्या, चूँकि देखो, अगनवाइडीज में मिलेट दिया जाएगा बच्यों क तो वो मिलेट्स कहां से आएगा किसानों से तो मतलब आवशक्ता होगी तो किसान भी ज्यादा प्रियूस करेंगा मिलेट्स सरकार यह कर सकती है कि स्टेट लेवल को फॉंट्स दे कि हम आपको अटोन्मी देते हैं आप रिजनल लेवल पे मिलेट्स प्रक्योर किजिए और व इसलिए 20 सालों से देखोगे तो प्रोडेक्शन लगातार नीचे जा रहे हैं बट अब वो साल है कि तर्दिंट साबिक हो सकता है इन चीज़ों पर अगर सरकात ज्यान दे तो मिलेट्स की जो कंजप्शन है फिर से हमरे देश में इंक्रीज हो सकती है और इसके जाहिर दोर प्रोड़ कि जाहिए और गुरो पुरग